प्यारे बच्चों, नमस्कार। कल हमने हिंदी विषय में ई मात्रा के शब्दों का अभ्यास किया था बेटा। आपने उन शब्दों को आपको पढ़ना आ गया होगा, आपने पढ़कर देखे भी होंगे शब्द। आज हम ई मात्रा से संबंधित एक पाठ को पढ़ने का अभ्यास करेंगे, जो कि है पाठ नंबर पाँच। तो चलिए अपनी भाषा माधुरी की किताब खोलिए। हाँ जी बेटा, ये है पाठ नंबर पाँच। पाठ का नाम है दीपावली आई। दीपावली का त्योहार होता है बेटा, दिवाली का त्योहार। आप भी मनाते हो ना दिवाली का त्योहार जब आता है, अच्छे से उसको सेलिब्रेट करते हो, मिठाइयाँ खाते हैं, घर को सजाते हैं, कितना कुछ करते हैं हम दिवाली के त्योहार पर। तो हमारा ये जो पाठ है, ये भी हमारा किसके ऊपर है? दिवाली के त्योहार के ऊपर। पहले भी हम इस पाठ को एक बार रीड कर चुके हैं, आज हम थोड़ी सी दोबारा से इसकी रिवीजन करते हैं। देखिए, जब आपने बेटा शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करना है तो आपने मात्रा की आवाज साथ में निकालनी है, फिर आपने पढ़ना है। देखिए, मैं आपको एक पैरा पढ़ के बताती हूँ, फिर बाकी का आपने घर पे उसका अभ्यास करना है। देखिए, दी, अब देखो बेटा यहाँ पर द को बड़ी ई की मात्रा है, तो हमने इसकी आवाज कैसे निकालनी है? दी। उसके बाद प को आ की मात्रा है, तो आपने ऐसे नहीं बोलना प प को आ, नहीं बेटा ये गलत है। हम कैसे बोलेंगे? आपने सिर्फ मात्रा की साउंड निकालनी है अक्षर के साथ। कैसे बोलेंगे फिर हम इसको? पा। ओके, देखो दी पा व। अब देखो व के साथ कोई मात्रा नहीं, तो हम व को अकेला ऐसे ही बोलेंगे व। उसके बाद ली, क्योंकि ल को ई की मात्रा थी तो हम इसकी साउंड निकालेंगे ली। ठीक है, दी पा व ली, दीपावली। आ ई आई। देखो जैसे मैं एक एक अक्षर के साथ बेटा मात्रा की आवाज निकाल रही हूँ, ऐसी आपने पढ़कर देखना है। फिर आपने पहले मात्रा के साथ शब्द को बोलकर देखना है, फिर आपने इकट्ठे शब्द को दोहरा कर देखना है। ठीक है, आगे देखिए, गीता गीता की ना नी नानी, पी ली पीली, साड़ी साड़ी, पहन कर पहनकर, आ ई आई। गीता की नानी पीली साड़ी पहनकर आई। ठीक है बेटा, आगे देखिए, ना नी नानी, ली ची लीची, प पीता पपीता, ना श पा ती नाशपाती, मी। अब यहाँ पे देखो बेटा, जो म को मात्रा है वो छोटी ई है, तो हम इसकी साउंड मी ऐसे नहीं निकालेंगे, क्योंकि हमने किया था जो छोटी ई होती है उसकी साउंड होती है ई, तो फिर म के साथ जब छोटी ई लगी तो साउंड आएगी मी। ओके, मी ठा।
ई मिठाई, ला ई लाई, नानी लीची पपीता नाशपाती मिठाई लाई। ठीक है बेटा? इसी तरह से बेटा आप पूरे इस पाठ को पढ़ने का अभ्यास करेंगे जैसे अभी मैंने आपको पढ़कर बताया। ठीक है, तो ये था आपका बेटा पाठ को पढ़ने का अभ्यास। इसके बाद बेटा इस पाठ में हमारे कुछ नए शब्द आए हैं, हमने उनको भी अपनी हिंदी की नोटबुक के ऊपर लिखना है। देखिए कैसे। देखिए बेटा, ये हमारी हिंदी की नोटबुक डबल लाइन वाली, मैंने आपको डबल लाइन कॉपी लगाने के लिए बोला था बेटा। इस जो कॉपी होती है इसकी लाइन बेटा एक छोटी होती है और एक लाइन बड़ी होती है, हमने छोटी लाइन में लिखना होता है। ठीक है, सभी ने बेटा ये कॉपी लगा ली होगी। ओके, तो आगे देखिए हम कैसे लिखेंगे इसके ऊपर। सबसे पहले लिखेंगे बेटा आज की डेट, उसके बाद है हेडिंग लिखेंगे पाठ नंबर पांच, पाठ का नाम दीपावली आई नए शब्द। अब इसमें जो भी नए शब्द आए थे बेटा वो हमने यहाँ पर लिख लिए। देखिए जैसे कि दीपावली, साड़ी, नानी, खीर, दीवार, दीपक, सखी, मिठाई, आरती, बधाई। तो ये कुछ शब्द थे बेटा, ठीक है, जो नए शब्द थे आपके लिए, हमने इसको इस कॉपी पर लिख लिया है। अब आपने भी अपनी नोटबुक के ऊपर ये शब्द उतार लेने हैं, फिर आपने इनको पढ़ने का अभ्यास करना है। और हो सके तो बेटा मम्मा के पास बैठकर इसकी बेटा आप श्रुतलेख किया करो, जैसे कि मम्मा आपको ये शब्द बोले और आप अपनी रफ कॉपी पर इनको लिखने का अभ्यास करो, ताकि आपको साथ साथ मात्राओं की प्रैक्टिस भी होती रहे और उनको लिखना भी आपको शब्दों को आता रहे। ठीक है बेटा, तो आज आपका होमवर्क कि आप पाठ नंबर पांच को पढ़ने का अभ्यास करेंगे और उसके नए शब्द अपनी नोटबुक के ऊपर लिखेंगे। ओके बेटा, बाय।